Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए बहुत ही बेहतरीन रेसिपी लेकर आई हूँ, तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो पहले मैंने दो टमाटर की प्यूरी बना ली है, थोड़ी सी मटर और मिर्च लिया है। अब हम एक कटोरी में एक टेबल स्पून के करीब सरसों लेंगे, फिर एक टेबल स्पून जीरा और थोड़ी सी हींग लेंगे। और फिर उधर हम सब्जी मसाला, रेड चिली पाउडर, चाट मसाला, हल्दी पाउडर और दही डालकर इसे अच्छे से एक मिक्सर बना लेंगे। ये मसाला हमारा प्रिपेयर है। और तड़का के लिए भी हमने जीरा प्रिपेयर कर लिया है। ये देखिए ये मसाला कितना अच्छा है। अब हम इसे पाँच से दस मिनट तक के लिए रेस्ट करने के लिए इसे छोड़ देंगे। तब तक हम एक पैन में तेल डालेंगे और इसमें गोभी डालेंगे, जो कि मैंने थोड़े बड़े बड़े पीस ही रखे हैं। अब इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे जब तक कि इसका कलर चेंज ना होने लग जाए। ये देखिए ये कितना अच्छा कलर आ गया है इसका। तो इस स्टेज पर हमें इसे निकाल लेना है। फिर अगर आपको ज़रूरत पड़े तो सेम पैन में आप थोड़ी सी तेल और डाल देना और फिर दो मिर्ची हम कट करके डालेंगे और उसमें तड़का के लिए जो हमने जीरा और सरसों लिया था ना उसे डाल देंगे। जब वो अच्छे से चटक जाए तो फिर हमने जो दही वाला पे, पेस्ट बनाया था उसे डाल देंगे। फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब इसमें से तेल छोड़ने लग जाए तब हम इसमें दो टमाटर की प्यूरी ऐड कर देंगे। और फिर ये मटर मैंने इस स्टेज पे डाला है, मेरे पास फ्रोजन मटर था। अगर आपके पास ऐसे नॉर्मल मार्केट वाला हो तो वो आप बाद में डालना, लेकिन फ्रोज़न हो इसे पकने में टाइम लगता है, इसलिए मैंने टमाटर के साथ ही डाल दिया था। फिर इसमें नमक ऐड कर इसे चलाते रहेंगे, अच्छे से भूनेंगे। जब इससे भी तेल छोड़ने लग जाए तब हम इसमें दो मैश्ड पोटैटो ऐड कर देंगे। ये मैंने बहुत अच्छे से मैश कर लिया है, इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं रह गई है। तो अब हम इसे अच्छे से मसालों के साथ मिक्स कर देंगे। हमने यहाँ पे बॉइल्ड पोटैटो यूज़ किया था, इसलिए मसालों के साथ उसे हम दो मिनट पकाएंगे, फिर ही हम फ्राइड गोभी ऐड करेंगे। फिर इन सबको अच्छे से हमें पाँच से छः मिनट अच्छे से भूनना है ताकि इससे एक अच्छे से खुशबू आने लग जाए। जब इससे एक अच्छे से खुशबू आने लगे और आपको लगे कि हाँ ये उस टाइम पर ये भून गया है, तो फिर हम इसमें पानी अपने अकॉर्डिंग ऐड करेंगे। आपको जितनी ही ग्रेवी चाहिए, जैसी थिकनेस चाहिए, आप उस अकॉर्डिंग ग्रेवी ऐड कर देना। फिर इसमें धनिया पत्ता ऐड कर देंगे और बस इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। सब बहुत ही बेहतरीन सब्जी बहुत ही कम टाइम में बनकर रेडी हो गई। आपको कैसी लगी रेसिपी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और अगर मेरे चैनल पे नए हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलो ओके, अच्छा, बाय बाय।